मैं शिखा श्रीवास्तव, मेरे चैनल Shikha's Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज फिर आपके लिए बिल्कुल नई रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए देखते हैं उस रेसिपी को।
दोस्तों, आज मैं आपके साथ अरबी के पत्तों के पकौड़े हम किस तरह से बनाएं, बस यही बताने वाली हूँ। और बारिश के मौसम में तो अरबी के पत्तों के पकौड़े बहुत ही बढ़िया लगते हैं। आप चाहें तो इसकी सब्ज़ी भी बना सकते हैं और सब्ज़ी बनाने का तरीका भी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो आप देख रहे हैं कितना बढ़िया ये फोल्ड हो रहा है। तो चलिए देखते हैं इसे हमें बनाना कैसे है। तो सबसे पहले जब भी अरबी खरीदें दोस्तों, जो इसका स्टेम है ये देखिए जो पत्ती से लगा हुआ है, थोड़े से गहरे रंग का अगर आप लेते हैं तो उन अरबी के पत्तों से बिल्कुल भी खुजली नहीं होती। कई बार अरबी के पत्ते की सब्ज़ी खाने से हल्की सी गले में खुजली होती है, तो खटाई डालना बिल्कुल ना भूलें। खटाई डालने से भी इसकी खुजली कम होती है। पत्तों को धोकर साफ कर लिया, डंडियों को निकाल दिया। एक बड़े कटोरी बेसन, आधा चम्मच नमक, वन फोर्थ टीस्पून हल्दी, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाला है। थोड़ी सी मैंने यहाँ पर ली है अजवाइन। अजवाइन को थोड़ा सा हाथों से मसल लिया है और डाला है। अदरक और लहसुन को मैंने बढ़िया अच्छा मोटा मोटा क्रश करके रखा है। दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। बहुत फाइन नहीं पिसा था मैंने अदरक लहसुन को। और अब इसमें हम डालेंगे दोस्तों एक चम्मच चाट मसाला, एक चम्मच गरम मसाला और धीरे-धीरे पानी डालकर आपको बढ़िया अच्छा थिक बैटर तैयार करना है। बैटर हमारा पतला नहीं होना चाहिए। खटाई के लिए मैं इसमें अलग से फिर से एक नींबू का रस डाल रही हूँ। अगर आप अच्छी भरपूर खटाई डालेंगे तो कभी भी खुजली नहीं होगी। और पत्ते जब भी खरीदें दोस्तों तो उसका जो स्टेम है वो थोड़ा गहरे रंग का लें। सभी चीज़ों को मिक्स कर दिया है और बढ़िया अच्छा थिक बैटर तैयार कर लिया है। और ये पत्ते जिसे मैंने खूब अच्छी तरह से धो लिया था, थोड़ा सा मैं बेलन से इसलिए कर रही हूँ दोस्तों, जो इसके बीच का हिस्सा है, बीच की जो मोटी वाली जो इसकी नस है दोस्तों, वो थोड़ी सी मोटी होती है, तो ये पत्ता हम चाहते हैं बिल्कुल चपटा हो जाए, इसलिए थोड़ा सा बेलन से इसे आप हल्का सा चला दें। और बस ये जो हमारे बेसन का लेप है, जो बैटर है गाढ़ा गाढ़ा, ये आपको पूरे पत्ते में अच्छे से स्प्रेड करना है। अब इसके ऊपर मैंने दूसरा पत्ता रखा है। आप देख सकते हैं मैंने पत्ते के उल्टे भाग पर ही इस बेसन के पेस्ट को लगा रही हूँ। तो बढ़िया अच्छा चटपटा आप इस बेसन का पेस्ट बनाएं, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है इस पकौड़े का। आप बिल्कुल इसी तरह से पकौड़े बनाकर इसकी सब्जी भी बना सकते हैं। तो अगर आपके पास पत्ते ज़्यादा हैं दोस्तों तो आप तीन पत्ते भी एक के ऊपर एक रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने दो पत्ते रखे हैं और इस तरह से फोल्ड करना है जैसे मैं आपको बता रही हूँ। ऊपर से फोल्ड किया है, साइड से फोल्ड किया है और बस अब आपको इसे रोल करना है। ये देखिए बहुत बढ़िया तरीका बता रही हूँ दोस्तों, इससे एक भी पत्ते आपके टूटेंगे नहीं, खराब नहीं होंगे। साइड में भी जो हमने किनार की है उसमें भी बेसन का लेप लगाएं ताकि अच्छे से चिपक जाए।
हल्के हाथों से प्रेस करते हुए ही आपको इसे रोल करना है। तो बस जितने भी अरबी के पत्ते के रोल बनाना चाहते हैं उन्हें बस इसी तरह से तैयार कर लें। तो ये दूसरा रोल है दोस्तों, आप देख सकते हैं। एक बार फिर से मैं आपको इसे फोल्ड करने का तरीका बता रही हूँ। ये तरीका बहुत ही बढ़िया है दोस्तों, इतने अच्छे से मतलब ये पैक हो जाता है कि कहीं से भी बेसन जो है वो लीक नहीं करता है। और अब कुकर में पानी गर्म होने रख दिया दोस्तों, स्टैंड रखा है, स्टैंड के ऊपर मैंने जाली रख दी है क्योंकि अब इसे हमें भाप में पकाना है। तो बस ये दोनों जो अरबी के रोल है उसे मैं इस जाली पर रखूंगी दोस्तों, और कम से कम 10 मिनट तक स्लो फ्लेम पर आप इसे अच्छी तरह से पका लें। ढक्कन लगा दिया है इसका। पूरे 10 से 12 मिनट हो चुके हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं इसका रंग बदल गया है। बहुत अच्छी तरह से हमारे ये जो अरबी के रोल हैं वो पक चुके हैं। प्लेट में निकाल लिया है। उसके बाद आपको इसके छोटे-छोटे से टुकड़े करना है कुछ इस तरह से। तो दोस्तों आप इसे नाश्ते के रूप में भी खा सकते हैं। हमारे यहाँ तो कई बार इसकी सब्ज़ी भी बनाई जाती है, बिल्कुल ऐसे ही बना लिया जाता है। और हल्का से इसे शैलो फ्राई करते हैं दोस्तों। उसके बाद हम लोग मसाला पीस के प्याज, अदरक, लहसुन के मसाले में इसे लटपट किया जाता है, परंतु आज हम इसके पकौड़े बना रहे हैं दोस्तों, तो हम प्याज अदरक लहसुन में अभी इसे लटपट नहीं करेंगे, शैलो फ्राई ही करेंगे। आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं, परंतु बहुत ज़्यादा तेल का हमें इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, इसलिए यहाँ पर मैंने सिर्फ दो चम्मच ही तेल डाले हैं, दो बड़े चम्मच तेल डाले हैं। और बस मीडियम फ्लेम पर आपको इसे चारों तरफ पलटते हुए खूब अच्छी तरह से सेक लेना है। आप देख सकते हैं अरबी के पत्तों के पकौड़े जो हमारे बन रहे हैं, सबका रंग चेंज होने लगा है, बढ़िया अच्छे ये क्रिस्पी हो गए हैं। बेसन भी खूब अच्छी तरह से इसका पक चुका है। ये देखिए, तो जो आ, हमारे पकौड़े पकते जा रहे हैं उन्हें मैं निकालती जा रही हूँ प्लेट में। डीप फ्राई करने पर बहुत ज़्यादा तेल लगता है दोस्तों, इसलिए मैंने यहाँ पर शैलो फ्राई ही किया है। तो ये गर्मा गर्म हमारे पकौड़े बनकर तैयार है। तो इस स्नैक्स की रेसिपी को आप लोग ज़रूर ट्राई करें दोस्तों। हरी चटनी के साथ खाएं, टमाटो केचप के साथ खाएं, सबको बहुत ही पसंद आती है। और आप चाहें तो बस प्याज लहसुन का मसाला करके ये इस इन पीस को आप प्याज लहसुन के मसाले को भूनकर इन पीस को डालें और बढ़िया सूखी सब्ज़ी भी तैयार कर सकते हैं। रोटी पराठे के साथ भी आप इसकी सूखी सब्ज़ी खा सकते हैं। तो ये तो हमारा नाश्ता बनकर तैयार है दोस्तों, आप इसे ज़रूर ट्राई करें और बारिश के मौसम में तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।
तो दोस्तों रेसिपी अच्छी लगी हो तो आपको करना है लाइक, साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो आप लोगों को कैसा लगा।